Welcome back to my channel. आज हम सीखेंगे photoshop में trim mark बनाना। इसमें मैनुअली बनाना पड़ता है photoshop में। और trim mark क्यों ज़रूरी होता है? trim mark ज़रूरी होता है प्रिंट फाइल के लिए। जब भी हम कोई फाइल को प्रिंट के लिए देते हैं तो उसमें हमें trim mark मेंशन करना पड़ता है, क्योंकि हमारा जो printer होगा या जो वेंडर होगा उसको कहाँ से इमेज को कट करना है, किस साइज़ पे करना है, ये उन्हें मेंशन करना पड़ता है। तो इसके लिए trim mark बनाना पड़ता है। और trim mark के लिए जो आपकी जो इमेज साइज़ है, फॉर एग्जांपल ये मैंने रैंडम इमेज ली है कार की, ये जो इमेज का साइज़ है मैं आपको बताता हूँ। इमेज पे जाके कैनवस पे जाता हूँ, ये मैं एम एम में बता रहा हूँ आपको, आप कैसे में भी देख सकते हैं, पिक्सल में, इंच में, एम एम में मैं आपको बता रहा हूँ। इसका विड्थ है 152, हाइट है 101। अब इनमें हमें क्या है, ये इमेज का साइज़ है, एग्जैक्ट साइज़ जो हमारी इमेज है। बट अगर हमें इसी इमेज को अगर प्रिंट पर्पस के लिए यूज़ करना है तो हमें एम एम में थ्री एम एम मैक्सिमम एक्स्ट्रा लेके चलना पड़ता है चारों साइड से, टॉप बॉटम लेफ्ट राइट। तो आपका जो विड्थ है ये आपका यहाँ से थ्री और यहाँ से थ्री होगा, एक साइड से दोनों तरफ से थ्री नहीं होगा, यहाँ से थ्री और यहाँ से थ्री, तो टोटल सिक्स हो गया। वैसे ही हाइट में ऊपर से थ्री और नीचे से थ्री होगा, तो टोटल सिक्स हो गया, सिक्स एम एम। अब ये इमेज साइज़ है। अब हम इमेज साइज़ के लिए मैं यहाँ से ग्रिड लेता हूँ। अब मैं ग्रिड पे यहाँ से, अब जैसे आप देख रहे होंगे, जैसे मैं ग्रिड पे यूँ करता हूँ एक स्नैप सा हो रहा है, ऐसे मैग्नेट की तरह। अगर आपका नहीं हो रहा हो तो आप व्यू पे जाए, व्यू पे जाके ये स्नैप है इसे चेक कर दीजिए, तो ये ऐसे ही होगा। अब ये मैं आपको इमेज अब यहाँ से भी कर लेता हूँ। जो इमेज का हमारा जो एक्चुअल साइज़ है उस पर मैंने ग्रिड बना दी, ठीक है। अब हमें प्रिंट पर्पस के लिए इसको थ्री एम एम एक्स्ट्रा करना पड़ेगा चारों साइड से। उसके लिए आप इमेज पे जाए, कैनवस साइज़ पे जाए, यहाँ पे एम एम है 152 है, 101 है, तो थ्री लेफ्ट से थ्री राइट से, टोटल सिक्स। तो 152 टू का हो गया 158 और 101 का हो गया 107। अब हमने इमेज बढ़ा दी है इसकी, ये एम एम में देखते हैं 158 और 107 हो गए। अगर आपको प्रॉब्लम आ रही हो नंबर में ऐसे इनमें कि एग्जैक्ट क्या है, अगर ऐसा प्रॉब्लम आ रही हो तो मैं वापस कंट्रोल जेड करता हूँ, फिर से आपको बताता हूँ। इमेज पे जाए, कैनवस पे जाए, ये एम एम कर देता हूँ मैं। 152 101 है। अगर आपको एडिंग में प्रॉब्लम है आप कुछ मत करो, सीधा रिलेटिव पे चेक कर दीजिए। जैसे ही आप रिलेटिव पे चेक करेंगे ज़ीरो ज़ीरो हो जाएगा। इमेज का वही साइज़ है 152 वन, वन, वन ज़ीरो वन। आप डायरेक्ट विड्थ पे सिक्स कर दीजिए और हाइट पे सिक्स कर दीजिए। यहाँ पे एम एम ओ रखा है, मेक श्योर एम एम ओ। डायरेक्ट सिक्स करके आप ओके करेंगे, सेम वही आउटपुट आ रहा है जो पहले आ रहा है, ठीक है।
अब क्या करूँगा मैं, ये तो आपने इमेज का ग्रिड बना दी, अब जो आउटर पार्ट जो आपने थ्री एम एम बढ़ाया था चारों साइड से, उस पर भी एक ग्रिड लगा दूँ, जिससे आपको पता लग जाए आपकी इमेज कहाँ तक है और कहाँ पे आपको trim mark देना है, ठीक है। अब इस इमेज को मैं कंट्रोल टी करके मैं एक्सटेंड करता हूँ, ठीक है, चेक कर देता हूँ यहाँ से। ये अब यहाँ से आपका trim mark लगेगा, ठीक है। Trim mark के लिए क्या करेंगे, यहाँ से आप न्यू लेयर लेंगे, न्यू लेयर जाके मैं यहाँ पे जूम कर देता हूँ तो आपको ज़्यादा अच्छे से दिखेगा। ये जो बॉक्स है ये अंदर का है और ये बाहर का है, ठीक है, आप कंफ्यूज मत होना, ये अंदर का। तो आप यहाँ से सिलेक्शन लेंगे, आप यहाँ पे एक बॉक्स बनाएंगे, एक रेक्टेंगल बनाएंगे। अब आप क्या करेंगे, trim mark के लिए आउटर वाइट कलर करना है और इसी में का सेम बॉक्स बनेगा, वो होगा ब्लैक का। तो ये आउटर पार्ट मैंने लिया है और यहाँ से आप कहेंगे अगर आपका प्रीवियस कोई आपने वर्क किया होगा, में कलर होगा, तो आप यहाँ पे जो आइकन दिख रहा है इस पर क्लिक करेंगे जहाँ पे मेरा माउस है, तो ये डिफ़ॉल्ट हो जाएगा। तो अब आप क्या करेंगे, कीबोर्ड से कंट्रोल डिलीट करके इसको वाइट कलर कर देंगे, कंट्रोल डी करके डीसेलेक्ट करेंगे और इसी लेयर की एक और कॉपी करेंगे कंट्रोल जे करके, इसकी कॉपी बन गई। अब यहाँ पे आप देखेंगे थंबनेल पे मैंने माउस रखा हुआ है और कंट्रोल प्रेस करके आप कंट्रोल प्रेस करेंगे, देखिए एक आइकन आ रहा है सिलेक्शन का, उस पर करके आप माउस से लेफ्ट क्लिक करेंगे तो ये सेलेक्ट हो जाएगा। ये दूसरी लेयर है फर्स्ट लेयर की। अब आप ब्लैक कलर करने के लिए यहाँ पे ऑल्ट प्लस डिलीट करेंगे, ठीक है। अब इसी लेयर पे रह के हमें कंट्रोल टी करना है, इसका साइज चेंज करना है, ठीक है। और इस बॉक्स का ये ऊपर सारा साइज आ गया, ये विड्थ आ गई, ये हाइट आ गई। आप एक चीज़ देखेंगे कि विड्थ और हाइट के बीच में ये लिंक दे रखा है आइकन, ये क्लिक हो रखा है, इसे अनचेक कर देंगे। और विड्थ में ये हंड्रेड परसेंट दिया हुआ है, इस पर आप कर देंगे फिफ्टी, ये देखिए फिफ्टी हो गया, ओके कर दीजिए। अब आप इन दोनों लेयर को सेलेक्ट करें या अलाइनमेंट में आप चेक कर ले, वैसे तो नहीं होगा बट आप मेक श्योर एक बार चेक कर ले क्योंकि फिर आपका trim mark ख़राब ना हो जाए। हॉरिजॉन्टली और वर्टिकली दोनों देखिए एक साथ है। अब इन दोनों लेयर को सेलेक्ट के साथ ही कंट्रोल ई करना है, मर्ज कर देना, दोनों लेयर को एक लेयर कर देना है, ठीक है। अब हमें इसी लेयर की एक और कॉपी करनी है, कंट्रोल जे करके आप कॉपी लेंगे। आप सेकंड लेयर पे, आप जैसे कॉर्नर पे जाएंगे, आप कंट्रोल टी करें, आप कॉर्नर पे जाएंगे, देखिए कर्व सा हो रहा हमारा, ये जो आइकन है ये चेंज होके कर्व हो रहा है। आप कीबोर्ड से शिफ्ट प्रेस करके आपको मूव कर देना है बिल्कुल ऐसा, और इसको उठा के बिल्कुल यहाँ रखना है। जैसे मैं आपको थोड़ा जूम करके बताता हूँ, ये इस लाइन पे है, बिल्कुल सेंटर पे, इस लाइन को बिल्कुल ये जो लाइन है आपकी हॉरिजॉन्टली जा रही है, इस पे करके यहाँ पे बिल्कुल सेंटर पे लाना है। अब हम इन दोनों लेयर को सेलेक्ट करेंगे, दोनों लेयर को। अब इसे कंट्रोल ई करके मर्ज कर देंगे, दोनों को एक ही लेयर कर देंगे। और आप देखेंगे इस, इसी लेयर की एक और कॉपी करनी है कंट्रोल जे करके, सेम ऐसी। अब आपको यहाँ से मैं आपको बताता हूँ, आपको सेकंड जो कॉपी ली है उस पर सेलेक्ट रखना है लेयर को, मेक श्योर, और कंट्रोल ए करके आप सेलेक्ट कर लेंगे, फिर कंट्रोल टी करेंगे, देन आफ्टर राइट क्लिक करके फ्लिप हॉरिजॉन्ट करेंगे, ठीक है। फ्लिप हॉरिजॉन्ट करने से क्या होगा मैं आपको बताता हूँ। आप इमेज के साइड में जाके देखेंगे, यहाँ पे डायरेक्ट वो उसने हॉरिजॉन्टल करके सेम साइज के हिसाब से यहाँ पे आ गया। अब आप ओके कर दीजिए, मे भी आपको दिख रहा होगा ये साइड पे ये रहा। अब आपको इन दोनों लेयर को कॉपी करके कंट्रोल ई कर देना है, मर्ज कर देना है दोनों लेयर्स को, ठीक है। अब यहाँ नीचे के दो बॉटम साइड के दोनों लेफ्ट एंड राइट बन गए। अब हमें ऊपर चाहिए, हम क्या करेंगे, लेयर एक दोनों एक हो गया। अब इसकी एक और कॉपी करेंगे, कंट्रोल ए करेंगे, फिर कंट्रोल टी करेंगे, फिर राइट क्लिक करेंगे इमेज पे, फ्लिप, फ्लिप हॉरिजॉन्टल करेंगे। आप देखेंगे, मैं आपको जूम करके दिखाता हूँ, यहाँ पे आ चुका है, यहाँ पे भी आ गया। कंट्रोल डी करके, कंट्रोल डी करके डी सेलेक्ट कर देंगे, ठीक है। अब मैं आपको बताता हूँ, आप ये देखिए ये हो चुका। आप दोनों लेयर को सेलेक्ट करके कंट्रोल ई कर देंगे। आप यहाँ पे लिख दीजिए trim mark, अगर आपको फाइल देनी है printer को तो trim mark दे देंगे। सो गाइज आपके trimmarks सब बन चुके हैं। अब मैं आपको बताता हूँ कि आपको printer को फाइल कैसे देनी है, कैसे फॉर्मेट में देनी है। आप फाइल पे जाइए, सेव एस पे क्लिक कीजिए, यहाँ पे आपका ऑप्शन होगा photoshop पीडीएफ, ठीक है। मेक श्योर इस पर क्लिक करके आप कुछ भी नाम दे दीजिए, अभी तो मैं ऐसे रैंडमली नाम दे रहा हूँ, और आप डेस्टिनेशन देख लीजिए, अभी तो मैं यहाँ पे सेव कर रहा हूँ, सेव कर दीजिए। यहाँ पे ओके का ऑप्शन आएगा, ओके कीजिए। अभी आप इन, इन सेटिंग्स को मत छेड़े, बट मेक श्योर जनरल पे जाएंगे, अगर आप देखेंगे यहाँ पे हाई क्वालिटी हो, हाई क्वालिटी हो, कंप्रेशन में बाई क्यूबिक डाउन सैम्पलिंग है, कोई कोई डाउन सैम्पल रखते हैं, बट अभी के लिए आप बाई क्यूबिक ठीक है। और यहाँ पे भी नन कर देते हैं, जेपेग ठीक है, ठीक है, आउटपुट है। अब आप बस यहाँ पे सेव पीडीएफ करें, यस कर दीजिए, आपकी फाइल सेव हो रही है। अब मैं आपको फाइल ओपन करके दिखाता हूँ।
सो गाइज आपकी ये फाइल ओपन हो चुकी है। मैं आपको trim mark दिखाता हूँ जूम करके। अगर आप देखेंगे, थोड़ा जूम कर देता हूँ, ये आप देखेंगे ये रहे trim mark, ये जो हमने बनाए थे। यहाँ से printer वर्टिकली और हॉरिजॉन्टली कट करेगा, ये होते trim mark, जिससे उनको पता लग जाए इमेज कहाँ से कट करनी। इमेज यहीं तक है, जो ये साइज़ दिए थे यहाँ तक, और ये जो था ये हमारा एक्स्ट्रा साइज़ हमने लिया था थ्री एम एम का, ये रहा। ये देखिए यहाँ पे भी है, ये बॉटम साइड पे भी है। तो इससे आपके printer को पता लग जाएगा कि इमेज की एक्चुअल साइज़ क्या है। ये रहे चारों। सो गाइज़ अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। अगर आपको कुछ पूछना हो तो आप कमेंट कर दीजिए, कोई कन्फ्यूजन हो तो मैं आपका रिप्लाई कर दूंगा। और अगली बार आऊँगा मैं किसी और वीडियो के साथ, कोई और टॉपिक के साथ। Till then bye.